नमस्कार दोस्तों टेक्टर्स की दुनिया चैनल पर आपका स्वागत है मेरा नाम है येस जाट और दोस्तों हमने फॉस्ट वीडियो में इस कम्माइन मीनी हारवेश्टर का रिव्यु किया जो की भहिया पाटीदार जी हमारे साथ हे इन्होंने खरीदा इस वीडियो में हम कि पाटिदार जी से जानेंगे कि इन्हेंगे के समय से लगा कर अभी तक क्या-क्या dec felt इसमें आई और क्या-क्या सूधार की इसमें आव सकता है पाटिदार जीाजार को अंदर से थ्रीषिंगें इनको सुघार एक कि यह हैं कि जैसे इन्नोंने सुखला उठाने की जो प्रवेन लगाया है उसको एक ट्वल में करना पड़ेगा इसको और इसमें जो एक फेन दोनों के पर दे दिया यहिए दोनों को अलग-अलग करना पड़ेगा उससे कि आया के नीचे जाली भर जाती है ज्यादा एक इसमे में चलाएंगे तो इंदोनों फेंगो अलग अलग करना पड़ेंगे इनको पाड़े दर जी आपने इसको कितने में खरीदा यह मेरे यहां पर आया यहां को एक ट्ट देता है यह अभी लगबग सब गंटा है यह गंटा में एक बिगे की फसल समय खाट लेगा लेकिन ऑप कैसे के मेरे होती है मेडे जो जो जिसे बोलते हैं या फिर पारिया जो होती है वहां पर इसका काम किस तरह कहें उसमें। तोड़ी चलाने में प्रोब्लम हाति यह लें काट़ने में दोष्ब्धत नहीं हाति है उसको तोड़ा रोग रोगकर चलना पड़ता है थोड़ा डाउन करके लगना पड़ता है क्लेश को दबाना पड़ता है क्योंकि एक साथ में अगर उसको उठाएंगे तब में तूट भी हो सकती है एक साथ में निचला सकते हैं कितनी उच्छाई पर यह काटता है यह लगबग अगर पत्थर नहीं होंगे तो च किसान भाईयों को वहां जाके जहां पर यह हर्वेश्टर बन रहे हैं या फिर जहां पर चल रहे हैं वहां जाकर फिर खरिदना चाहिए बिल्कुल एक बार देखना जरूरी है अपने को है करा आँगमीज के तो कोई बी लेगा तो फ़से गये बिल्कुल आपने को टेक्निकल देखना जरूरी है अपने लाता कर गलता हुद ही हएं आप वीडियो देखकर किसी भी harvester को न खरिदे फिल्ड में जाईए जहां पर हार्वेस्टर और काम कर रहा है अपने चैत्र के हिसाब से अलग-अलग जगा जमिने होती है कहीं पर भी समतल होती है कहीं उबडखाबड होती है कहीं पतरीली होती है तो आप पेले पेक्टिकली आप जाके देखें, डेमो देखें, उसके बाद ही किसी भी हर्वेश्टर को खरीदने का नीन नहीं ले। मैं यहाँ पर किसी भी हर्वेश्टर का पचार नहीं कर रहा हूँ, मैं सिधा किसान भाई से बातचित कर रहा हूँ, ताकि दूसरे किसान भाईयों को खरीदे तो कम से कम नुक्सान उठाना पड़े, पड़िदार जी भाईया से मेरी बात हुई थी, आपके जो लड़के हैं उनसे मेरी बात हुई थी, वो बता रहे थे, इसमें टूट बांग बहुत होती है, तो समझे आपनी है कि अब टेक्निकल प्रोब्लम आएगा तो थोड़ी बहुत तो उठानी पड़ेगी अपने को, जैसे आगे यह जो इन्होंने दिया है, इसमें सपोर्ट नहीं दिया है अब यसी कुछ छोटी बोडी परिशा नहीं आती है, तो अपने को उठाना ही पड़ेगी है, अब यह आपने इसको एक दो महीने तक चलाया है, उसके बाद आपको इसमें क्या-क्या नुक्सान उठाने पड़े है, इसमें नुक्सान तो जैसे अपने गेहूं टूट रहे है अपने जो निमच मंसोर जो मध्य परिदेश का एरिया है, इसके इसाफ से अपने को वहीं बताउँगा, अपने थ्रिसिंग में जो आपने को इननों में कटर डाल रहा, एक तो उपर का जो धकन दे रहा है, इसमें दो पाटेसन में चीए अपने को इसमें उठाने बहु पाड़िदार जी एक सवाल और मेरा ये रहेगा आप इमानदारी से बताइए कि जो नए किसान भाई इसे खरीदना चाहते हैं जिने इसका अनुभाव नहीं है तो उनको इस तरह के कम्माइन हर्वेश्टर खरीदना चाहिए या फिर अपना जो काम है किराई से चला लेना च यहांको लेने में कोई दिकत नहीं है जो बड़े खिसान है प्रोब्लम कुछ नहीं है चलाने में वी कोई दिकत नहीं है लेकिन अपने को एक बार कंपनी में बिल्कुल अपने आउनकों से देखensored के फिर खरीदना चीए पार्टिदार जी ने बहुत अची बात बताई है कि जब भी किसान भाई खरिदने जाए तो अच्छे से उन्हें देखे हैं हारवेश्टर के उपर मैंने पेले एक वीडियो डाला है उपर आप आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं और जब भी किसान लाइक करिएगा अन्य किसान भाईयो तक सेर करिएगा चल्दी मुलाकात करेंगे एक नई जानकरी के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए जै भारत जै किसान